Hello friends, I am doctor Vandana और आज मैं इस वीडियो में आप लोग के लिए कुछ प्लांट्स की जानकारी लेकर के आई हूँ। तो चलिए हम लोग चलते हैं। ये एक भैया हैं जो कि यहाँ पे काफ़ी समय से इन प्लांट्स की देखभाल कर रहे हैं। तो चलिए आज हम उनके मुंह ज़बानी सुनते हैं इन प्लांट्स के बारे में। भैया आपका नाम क्या है?
रामकरण।
ये रामकरण भैया हैं और आप यहाँ पे कब से हैं?
यही हो गए दस आठ दस साल हो गए।
ये आठ दस साल से इन पेड़ों की देखभाल कर रहे हैं। मैं इनको रोज़ यहाँ देखती हूँ, सुबह सुबह आते हैं, पेड़ों में पौधा पानी डालते हैं और इनकी बहुत अच्छी तरह से देखभाल करते हैं। तो चलिए आज हम इन इनसे कुछ पूछते हैं पेड़ों के बारे में, हमें क्या बताते हैं। तो यहाँ पे हम एक फ्लावर देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत पौधा है। यहाँ पे देखिए कितनी खूबसूरती से ये फ्लावर्स उगे हुए हैं, इनमें कलियाँ भी आई हुई हैं, अभी ये और उगने वाले हैं, कुछ दिनों में ये भी खिल जाएंगे तो ये बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। तो भैया आप इस इसका नाम क्या है इस पौधे का?
मगरेटा।
अच्छा, तो ये मगरेटा है। तो ये सिर्फ गर्मियों में ही होते हैं?
सर्दी में।
अच्छा, ये सर्दियों में होते हैं। और इसमें आप पानी कब कब डालते हैं भैया?
पानी तो अभी एक दिन छोड़ एक दिन डालता हूँ।
अच्छा, और इसमें कोई खाद वगैरह डालते हैं इनको बचाने के लिए?
हाँ खाद हाँ खाद डालता हूँ।
अच्छा, तो तब जा कर के ये इतना बड़ा हुआ है। तो कितने दिनों में इसमें ये फूल आ जाते हैं?
हाँ जी। ये तीन महीने का समय लगेगा।
ये तीन महीने में, तब जा कर के तीन महीने से सोचिए इस पौधों की देखभाल कर रहे हैं, तो अब जाके इसमें फूल खिला। ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत फूल खिला हुआ है। अब हम लोग ये देखिए यहाँ पे चलते हैं, ये भी देखिए कितना खूबसूरत एक और पौधा है, ये हम दिखाते हैं। ये कौन सा पौधा है भैया?
गुड़हल।
ये गुड़हल का। इसमें देखिए इसमें भी फ्लावर आया हुआ है, कितना खूबसूरत फ्लावर है। ये मैं आपको बहुत ही करीब से दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए भैया, इसमें कब कब पानी डलता है?
इसमें भी हमेशा डलता पानी।
अच्छा, हमेशा डालते हैं। अगर ज़्यादा पानी पड़ जाएगा तो फिर?
हाँ जी। नहीं ख़राब नहीं होंगे।
अच्छा, ये ख़राब नहीं होता, यानी कि अगर हम इसमें ज़्यादा भी पानी डाल देंगे तो ये ख़राब नहीं होगा। तो क्या ये गमलों में उग जाएगा?
हाँ उग जाएंगे गमलों में भी।
अच्छा, ये गमलों में भी उग सकता है पौधा। आइए हम और इधर देखते हैं। एक ये पौधा है, ये कौन सा है?
ये मोतिया।
अच्छा, ये मोतिया का है। ये भी फूल वाला है ना, इसमें अभी फूल नहीं आए हैं।
हाँ फूल वाले हैं ये भी गर्मी में आएंगे जी मार्च से।
अच्छा, इसमें मार्च से फूल आएंगे। तो देखिए अभी से इस पौधों की देखभाल करी जा रही है कि इसमें मार्च में फूल आना शुरू होए। अब हम आगे चलते हैं।
लिल्ली।
कौन सा भैया?
लिल्ली।
अच्छा, ये लिली है। हाँ, इसमें भी बहुत खूबसूरत आता है, इसमें सफ़ेद फूल आता है।
सफ़ेद फूल आते हैं इसमें।
और ये कब आएगा भैया ये इसमें?
ये भी गर्मी गर्मी आएगी।
अच्छा, ये भी गर्मियों का पौधा है, अभी काफ़ी टाइम लग जाएगा इसमें।
हाँ अभी मार्च के बाद ही आएँगे।
अच्छा, इसमें भी मार्च के बाद ही पौधा आएगा। तो देखिए अभी से ही इन पौधों की कितनी देखभाल हो रही है और जब इसका राइट टाइम आएगा तब इसमें सारे फ्लावर्स खिलेंगे। और एक और हम यहाँ पे देख रहे हैं, ये भी बहुत अच्छी खूबसूरत ये पत्तियों वाला पौधा है।
आरी का इसमें फूल नहीं आते पत्ते।
हाँ, ये फूल नहीं आता है, लेकिन ये आपको एक मैं इस, इसकी खासियत बता देती हूँ अरेका पाम की, कि ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज़ करता है और साथ ही साथ ये रात में भी ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। इसको भी हम लोग गमले में लगा सकते हैं भैया?
हाँ हम बिल्कुल लगा सकते हैं।
इसको भी हम लोग गमले में लगाते हैं और ये हमारे घरों की शोभा बढ़ाता है। ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पे ये वाला पौधा हो रखा है, ये आप देख सकते हैं इस तरह से ये है। अब चलिए हम लोग आते हैं, ये तो आप लोग सब जानते हैं अशोका है। ये देखिए कितना अच्छा ये हो रखा है। इसमें भी आप पानी कब कब डालते हैं भैया?
पानी रोज डलता है जी।
अच्छा, रोज़ इनमें भी पानी डलता है।
हाँ।
रोज़ डालने से ये ख़राब तो नहीं होते हैं?
नहीं खराब नहीं होंगे। अभी सर्दी का मौसम में था थोड़ा कम डलता था एक दिन छोड़ एक दिन पर अब गर्मी में रोज डलेगा। ये फाइकस।
अच्छा, गर्मियों में। अच्छा, इसके लिए इसमें भी फूल आते हैं भैया?
फूल नहीं आते सिर्फ़ सौ के लिए पत्ते पत्ते।
अच्छा, ये तो ये शो प्लांट है, इसमें फ्लावर्स नहीं आते हैं। इसमें भी जो पानी एकदम टाइम टू टाइम डलता है।
एलोवेरा।
ये देखिए एलोवेरा, इसमें फ्लावर भी आ रखा है, देख सकते हैं कितना खूबसूरत फ्लावर है इसका। ये एलोवेरा है, इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे भैया?
इसके बारे में भी स्किन पे भी लगाते हैं बालों में भी लगाते हैं इसको।
ये देखिए कितना फ़ायदेमंद है ये। और इसमें पानी कैसे?
पानी इसमें थोड़ा कम ही डलेगा एक दिन दो दिन छोड़ के।
तो इसमें पानी एक दिन दो दिन छोड़ के इसमें डलता है, क्योंकि इसमें पानी जो है रुका हुआ नहीं होना चाहिए, ये बहता हुआ पानी होना चाहिए, यानी कि ये ज़मीन के अंदर चले जाना चाहिए, तब ये पौधा सही होता है। अगर इसमें पानी रुका रहेगा तो ये पौधा सूख जाएगा।
हाँ।
और इसकी खासियत आप लोग जानते हैं क्या? इसको स्किन में भी हम लोग लगा सकते हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको बाल में भी लगाते हैं तो बाल हमारे बहुत चमकदार होते हैं और इसको हम लोग रॉ खा भी सकते हैं। ठीक है, तो ये आज हमारी कुछ पौधों की जानकारियाँ मैं लेकर के आई हूँ। और अगर आप हमारे न्यू व्यूअर्स हैं तो please don't forget to subscribe and share my channel. और मैं इसी तरीके से और भी आपके लिए कुछ और भी जानकारियाँ पौधों की, पेड़ पौधों की लेकर आती रहूँगी। Until then, bye bye, take care and God bless you.